अब बिना अधार नहीं उठा सकेंगे PMVVY का लाब PMVVY यानि की परधान मंत्री वेवंदन योजना के तहट पेंशन पारे वरिश नागरी को के लिए अब अधार अनिवारे कर दिया गया है विद मंत्राले के लिएक नोटिफिकेशन के मता भी किसी योजना का लाब ले रहे हैं लोगों को अब अनिवारे तोर पर अधार नंबर देना पड़ेगा या फिर अधार वेरिफ्केशन की प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा नोटिफिकेशन 23 दिसंबर को अधार अधिनियम 2016 के तहट जारी किया गया था साथ ही का गया कि इस स्कीम का लाब उठा रहे किसी व्यक्ति के पास अगर अधार नंबर नहीं है या फिर उन्होंने इसके लिए रेजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो उन्हें अधार नंबर के लिए अपलाई करना होगा बायमेट्रिक नहीं बन पाने की स्थिती में मंत्राले का वित्ते सेवा विभाग अधार नंबर के लिए मदद करेगा बतादे कि इस योजना की खोशना 2017-18 और 2018-19 के बजट में की गई थी इस योजना में 60 साल से जादा उमर का कोई भी विक्ति निवेश कर सकता है 2018-19 के बजट में परधानमंत्री वेवंदन योजना के तहट निवेश किया धिनियम सीमा 15 लाक रुपे कर दी गई है इस कीम के तहट रेजिस्ट्रेशन मार्च 2020 तक कराया जा सकता है जानकारी दे कि इस योजना के तहट 8-8.3 फीसिदी की रेंज में a short return मिलता है भारतिय जीवन बीमा निगम यानि LIC के द्वारा इस योजना को लागू किया जा रहा है एक्स्क्लूजिव समचार में आज के लिए इतना ही ऐसी और खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आकों उनका पिटन दवाना ना पूलें धरने बाद